प्रक्रण 4. साधा समीकरण मन वांचंद रमत शिक्षके वर्गमा कहिऊं कि ते आजे गणितनों नवु प्रक्रण शरू करे छे अने ते छे सरल समीकरण इटले के साधा समीकरण आजे अप्पू सरीता अने अमीनाये याद करिऊं कि धोरन छो ना बीज गणितना प्रक्रण मा ते ओशू शिक्षके ते अप्पू सरीता अने अमीना खुबज उत्साही हता कारण के तेमने तैयार करेल मन वांचंद रमत ते ओँ आखा वर्गमा रजू करवा मांगता हता शिक्षके तेमना उत्साहने बिरदावी ते ओने रमत रजू करवा कहिऊं अमीना ये शरू करिऊं तेने साराने कोई संख्या धारवानू कहिऊं पची तेने चार वडे गुणी मडेल परिणाम मा पांच उमेरवानू कहिऊं पची साराने शू परिणाम आविऊं ते पूछिऊं तेने कहिऊं के 65 छे अमीनाए तरतज साराए विचारिल संख्या पंदर छे तैम कहिऊं साराए हा पाड़ी सारा सहित समग्र वर्गने आश्चर्य थाईँ हवे अपूनोवारो हतो तेने बालूने संख्या धरवानू कहिऊं तेने दस वडे गुणी मलेला परेणाम माथी 20 बाद करवानू कहिऊं पची तेने बालूने पूछिऊं शू परेणाम आविऊं बालूए तेने 50 कहा अपूए तरतज बालूए मनमा विचारिल संख्या कही के ते 7 छे बालूए तेनी खात्री करी दरेक विद्यार्थी जानवा मांगता हता के अप्पू सरीता अने अमीना मन वांचन की विरिते करता हशे तमने थतु हशे के ते काम की विरिते करता हशे आ प्रकरण अने प्रकरण बारना अभ्यास पछी तमे खुबज सारी रिते जानी शक्षो के मन वांचन ये विरिते थतु हशे समीकरण समीकरणनी रचना चालो अमिनानू उदाहरण लईए अमिना ए सारा ने संख्या धरवानू कहिँ के जे संख्या अमिना जानती नथी तेना माटे ते संख्या एक, बै, त्रण, अग्यार, सो के गमेते मानी कोई पन होई शके चालो आ अग्यात संख्या ने एक्स कहिए तमे वाई अथवा टी अथवा कोई पन अंग्रेजी मुलाक्षर एक्स नी जग्याय लई शको तेनी साथे कोई फर्क पड़तो न थी ज्यारे सारा धारेल संख्या ने चार वडे गुणे छे तो तेने चार एक्स मले छे मलेला परिणाम मा पांच उमेरता चार एक्स वत्ता पांच मले छे चार एक्स वत्ता पांच नी किम्मत ए एक्स नी किम्मत पर आधार राखे छे आम जो एक्स बराबर एक होई तो चार एक्स वत्ता पांच बराबर चार गुणिया एक वत्ता पांच बराबर नव। तैनों अर्थ ए थायो के सारा एक विचार्यों होत तो ते परिणाम नव मल्यू होत। तेज रिते तेने 5 विचार्या होत तो त्यारे एक्स बराबर 5 माटे 4 एक्स वत्ता 5 बराबर 4 गुणिया 5 वत्ता 5 बराबर 25 आम सारा एक 5 पसंद करया होत तो परिणाम 25 मल्यू होत। साराय विचारेला नंबर शोधवा चालो आपने तेना जवाब 65 पर जईए। आपने एक्स शोधवो छे तेथी 4 एक्स वत्ता 5 बराबर 65 समीकरण एक। आ समीकरणनों उकेल आपणने साराय मनमा विचारेल संख्या आपशे। तेज रिते चालो आपणे अपणे अपणुनु उदाहरन जुईए। चालो बालुए धारिल संख्या ने वाई कहिए। अपपुए बालुने संख्या ने 10 वडे गुणी मडेला परिणा माथी 20 बाद करवानू कहिँ। तेथी बालुग वाईना उप्योग थी पहला 10 वाई अने तेना उप्योग थी 10 वाई उचा 20 मेडव शे। परिणाम 50 समीकरण 2 आ समीकरण नों उकेल आपणने बालुए धारिल संख्या आपशे। आपने जानिये छिए तेनी समीक्षा। समीकरण 1 अने 2 जूओ। धोरन 6 माँ आपने समीकरण विशेशूंग शिख्या हतां ते याद करिए। समीकरण ए चल परनी शरत छे। समीकरण 1 माँ चल X छे। जारे समीकरण 2 माँ चल Y छे। चल शब्दनों अर्थ थाई काईक बदलाई छे। एटले के चल जुदी-जुदी किम्मतों नों होई शके छे। तेनी किम्मत चोक्कस होती नथी। चल ने हम्मेशा अंग्रेजी मुणाक्षरो जेवा के X, Y, Z, L, M, N, P वगेरे वडे दर्शा वामा आवे छे। चल ना उप्योग थी आपने पदावलीनी रचना करी शकिये छिए। सर्वाडो, बाद बाकी, गुणाकार अने भागाकार जिवीक रियाओ, चल पर करी आपने पदावलीनी रचना करी शकिये छिए। X नों उप्योग करी आपने 4X वत्ता 5 पदावली रचिये छिए। जेना माटे पहला X ने 4 वडे गुणी, तेमा मलेला परिणाम मां 5 उमेरवामा आवे छे। तेज रिते Y नों उप्योग करी पदावली 10Y ओचा 20 रचिये छिए। तेना माटे Y ने 10 साथे गुणी मलेला परिणाम मांथी 20 बाद करवामा आवे छे। आ बधाज उदाहरणों पदावली ना छे। पदावली नी किमत तेनी रचना करताँ चलनी पसंद करेली किमत पर आधार राखे। आपने अगाउ जोई गया छिए। के x बराबर एक होए, त्यारे 4x वत्ता 5 बराबर 9, जारे x बराबर 5 होए, त्यारे 4x वत्ता 5 बराबर 25. तेजरिते ज़ारे x बराबर पंदर त्यारे 4x वतदा पांच बराबर चार गुणिया पंदर वतदा पांच बराबर पांच वगेरे समीकरण एक ए चल एक्स पर शरत आधारित छे ते दर्शावे छे के पदावली 4x वत्ता 5 नी किम्मत 65 छे जो x बराबर 15 लेवा मा आवे तो आ शरत संतोशाई छे समीकरण 4x वत्ता 5 बराबर 65 नो उकेल छे ज्यारे x बराबर 5 लेवा मा आवे त्यारे 4x वत्ता 5 बराबर 25 थशे 65 नहीं आम x बराबर 5 ए आपेला समीकरण नो उकेल थशे नहीं तेज रिते x बराबर 0 ए समीकरण नो उकेल न थी X नी 15 सिवाई नी कोईपण किम्मत 4X वद्ता 5 बराबर 65 शरत ने संतोष्ति न थी समीकरण शूँ छे? समीकरण मां हम्मेशा समान तानू चिहन हुए छे? समान तानू चिहन दर्शावे छे के पदावली मां चिहननी डाबी बाजूनी किम्मत इटले के डाबा हाथनी बाजू अथवा LHS इटले के लेफ्ट हेंड साइडनी किम्मत अने चिहननी जमनी बाजू इटले के जमना हाथनी बाजू अथवा RHS इटले के राइट हेंड साइडनी किम्मत सर्खी थाए छे? समीकरण एक मां डाबी बाजू 4X वत्ता 5 अने जमनी बाजू 65 छे? समीकरण बे मां डाबी बाजू 10Y-20 अने जमनी बाजू 50 छे? जो LHS अने RHS वच्चे समानता सिवाई नी कोईपण बीजी निशानी होई तो समीकरण होतू नथी? आम 4X वत्ता 5 मोटा छे? 65 करता ए समीकरण नथी? ते दर्शावे छे? के 4X वत्ता 5 नी किम्मत 65 थी? मोटा छे? 4X वत्ता 5 ओची छे? 65 करता ए समीकरण नथी? ते दर्शावे छे? के 4X वत्ता 5 नी किम्मत 65 थी? ओची छे? समीकरण मां मोटे भागे आपने जोयू छे? के जमनी बाजू संख्या होई छे? समीकरण 1 मां 65 अने समीकरण 2 मां 50 छे? परन्तु हम्मेशा ती होवू जरूरी नथी? समीकरण नी जमनी बाजू कोई चल सहितन पदावली पण होई शके? उदाहरन तरीके समीकरण 4X वत्ता 5 बराबर 6X ओचा 25 मां समानतानी निशानी नी डावी बाजू 154X वत्ता 5 अने जमनी बाजू 156X ओचा 25 छे? टूंक मां समीकरण ए चल परनी शरत छे? शरत एटलीज छे? के बन्ने पदावली नी किम्मत सर्खी होवीज जोईए? नौंध हो के बन्ने पदावलीओ माथी कोई पण एक पदावली मां चल होवोज जोईए? आपने समीकरण नो एक सादो अने उप्योगी गुणधर्म नौंधिशूं तो पण समीकरण तेज रहे छे? आ गुणधर्म आपणने समीकरण नो उकेन शोधवामा वारम वार उप्योगी थशे? उदाहरण एक नीचेना विधानोंने समीकरण स्वरूपे लखो एक एकस ना त्रण गणा अने अग्यार नो सर्वालो 32 छे? एकस ना त्रण गणा 3x छे? त्रण एकस अने अग्यार नो सर्वालो 3x वत्ता अग्यार थाए? जे सर्वालो 32 छे? तेथी समीकरण 3x वत्ता अग्यार बराबर 32 2. एक संख्याना 6 गणा माथी 5 बाद करता 7 मले? ते संख्या धारो के Z छे? Z ने 6 वडे गुणता 6Z थाए? 6Z माथी 5 बाद करता 6Z उचा 5 मले? अहीं परिणाम 7 छे? आम समीकरण 6x उचा 5 बराबर 7 थाए? 3. M नो चोथो भाग ए 7 करतां 3 वधारे छे? अथवातू M नो चोथो भाग अने 7 नो तफावत 3 मले? 4. M नो चोथो भाग M छिदमा 4 छे? ते 7 करतां 3 वधू छे? तेनो अर्थ ए छे? के तेमनो तफावत M छिदमा 4 उचा 7 ए 3 छे? आम आ समीकरण M छिदमा 4 उचा 7 बराबर 3 चार एक संख्याना तरीजा भाग मां 5 उमेरतां 8 मले? ते संख्या धारो के N छे? N नो त्रीजो भाग N छिदमा 3 छे? तेमा 5 उमेरतां N छिदमा 3 वद्ता 5 मले? आ परिणाम 8 छे? आम समीकरण N छिदमा 3 वद्ता 5 बराबर 8 उदाहरन 2 नीचेना समीकरणोंने विधान स्वरूप मा लखो 1. x उचा 5 बराबर 9 एकस मा थी 5 बाद करता 9 मले? 2. 5P बराबर 20. P ना 5 गणा ए 20 छे? 3. 3N वद्ता 7 बराबर 1. N ना 3 गणा मा 7 उमेरतां एक मले? 4. M छिदमा 5 ओचा 2 बराबर 6. M ना 5 मा भाग मा थी 2 बाद करतां 6 मले? विद्यार्थे मित्रों अहीं अगत्यनी बाबत ए छे? कि आपेल समीकरण माटे? एक ज नहीं, पन घणा बधा विधानों लखी शकाए? उद्यार्ण तरीके उपरना समीकरण एक ने तमे कहीं शको के? एक्स माथी 5 बाद करतां 9 मले? अथवा, कोई संख्या एक्स ए 9 करतां 5 वधू छे? अथवा, कोई संख्या एक्स ए 9 करतां 5 जिटली मोटी छे? उद्यार्ण 3 नीचे नी परिस्थिती जुओ राजूना पितानी उमर राजूनी उमर ना 3 गणा थी 5 वधू छे? राजूना पिता चुम्मालिस वर्ष ना छे? राजूनी उमर शोध्वा माटेनू समीकरण बनावो? उकेल आपने राजूनी उमर जानता नथी? चालो आपने तेने वाई वर्ष लहिए? राजूनी उमर ना 3 गणा 3 वर्ष थशे? राजूना पितानी उमर 3 वाई करता 5 वधू थशे? तेथी राजुनापिता 3y वत्ता 5 वर्ष ना थशे परन्तु राजुनापितानी उमर 45 वर्ष आपेल छे तेथी 3y वत्ता 5 बराबर 45 समीकरण 3 आ y चलनू समीकरण छे जो तैने उकेलवामा आवे तो ते राजुनी उमर आवशे उदाहरन 4 एक दुकांदार बेप्रकारनी पेटियों मा कैरियों वेचे छे 1 नानी औने 2 जी मोटी मोटी पेटी मा आठ नानी पेटी जिटली औने दीजी 4 छुटक कैरी समावी शकाई छे दरेक नानी पेटी मा आपेली कैरीनी संख्या जान्वा समीकरण रचो मोटी पेटी मा आपेली केरियोंनी संख्या 100 छे उकेल नानी पेटी मा M केरियों समावी शकाई छे मोटी पेटी मा M ना 8 गणाथी 4 वधू समावी शकाई छे आम ते 8 M वत्ता 4 केरियों छे परंतु कुल 100 केरियों आपेल छे आम 8 M वत्ता 4 बराबर 100 समीकरण 4 समीकरण उकेली ने नानी पेटी मा रहेली कैरी तमें शोधी शक्षो